हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, study smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे 15 नवंबर के current affairs, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में होंगे। current affairs से रिलेटेड जो पीडीएफ है वो आपको studysmart.guru website पर मिल जाएगी, आप जा करके डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं, जो कि पिछले वीडियो में मैंने आपसे पूछा था कि भारत ने 2020 में संयुक्त राष्ट्र फिलिस्तीन शरणार्थी एजेंसी को कितने मिलियन डॉलर का योगदान देने का संकल्प लिया है। इंडिया ने प्लेज किया है कि वो कंट्रीब्यूट करेगा कहाँ पे, यूएन पैलेस्टाइन रिफ्यूजी एजेंसी 2020 में। तो ये था 5 मिलियन डॉलर, चौथा वाला ऑप्शन इसका सही है। ओके, आगे बढ़ें। अगला क्वेश्चन है, नई दिल्ली में पहली बार राष्ट्रीय एग्रो केमिकल कांग्रेस का उद्घाटन किसने किया? तो एग्रो केमिकल जो कांग्रेस है पहली बार हुई है, इसलिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आयोजन कहाँ पे हुआ तो ये आपको पता होना चाहिए, नई दिल्ली में आयोजन हुआ। चूंकि ये क्वेश्चन का हिस्सा है इसलिए स्किप हो जाती है ऐसी इन्फॉर्मेशन। तो इसका आयोजन नई दिल्ली में हुआ और इसका उद्घाटन किसने किया? कृषि मंत्री जो है नरेंद्र सिंह तोमर। ओके, पूछा जाए नरेंद्र सिंह तोमर के पास पद कौन सा है तो union minister for agriculture and farmers welfare, ये इसके मिनिस्टर हैं। अगला क्वेश्चन है, किस संस्थान को वर्ष 2019 के लिए सबसे प्रभावशाली सार्वजनिक सेवा पहल श्रेणी में गोल्डन लीफ अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये संस्थान है tobacco board of India. Second वाला ऑप्शन इसका सही है। अब ये जो पुरस्कार है इसको लेने के लिए जाएंगे नीदरलैंड में, वहाँ पे ये पुरस्कार मिलेगा। यहाँ पे आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि ये पुरस्कार मतलब किस कंट्रीब्यूशन के लिए दिया गया है, तो ये नीचे लिखा गया है कि for its effort to initiate various sustainability initiative in flue cured Virginia tobacco cultivation in India. तो इसके लिए इनको ये गोल्डन लीफ अवार्ड मिला है। ओके, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। लिखा हुआ है, रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने कहाँ आयोजित 11वें मैत्री दिवस समारोह में संबोधन दिया? तो 11वां मैत्री दिवस समारोह कहाँ पे आयोजित हुआ था? तो ये हुआ था तवांग में। थर्ड वाला ऑप्शन इसका सही है। तवांग कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में। सारे के सारे अरुणाचल प्रदेश का ही हिस्सा, ईटानगर जैसे अरुणाचल प्रदेश की राजधानी हो गई। तो अरुणाचल प्रदेश में अगर राज्य दिया जाए तो आप बताएंगे अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में कहाँ पे, तो आप बताएंगे तवांग में। ओके, अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा उन्नत सुविधाओं और सेवाओं जैसे कि लीनियर एक्सेलरेटर, LINAC सेवाएं, अमृत फार्मेसी और सभागार का उद्घाटन किया। तो ये सारी चीज़ों का उद्घाटन कहाँ पे किया? तो इसका उद्घाटन किया एम्स में। लेकिन एम्स के कौन से कैंपस में? तो एम्स के झज्जर कैंपस में। चौथा वाला जो ऑप्शन है ये सही है, यहाँ पे इसका उद्घाटन किया गया।
अगला क्वेश्चन है, मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने कहाँ आयोजित 40वें यूनेस्को के जनरल सम्मेलन में शिक्षा मंत्रियों की उच्च स्तरीय बैठक में भाग लिया? तो ये जो 40वां यूनेस्को जनरल सम्मेलन हो रहा था, जिसमें ये शिक्षा मंत्रियों की उच्च स्तरीय बैठक थी, ये हो रहा था पेरिस में। सेकंड वाला ऑप्शन इसका सही है। यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में ही है और वहीं पे ये हो रहा था। तो ऐसे भी आप याद रख सकते हैं, अगर क्वेश्चन आए एग्जाम में आप याद रखिएगा कि जहाँ उसका हेडक्वार्टर है वहीं पे हो रही थी बैठक, और उसी में हमारे जो HRD minister कौन है, रमेश पोखरियाल निशंक, नाम आप याद रखिएगा, इन्होंने वहाँ पे हिस्सा लिया। उसके अलावा उसकी साइडलाइंस में एक न्यूज़ और आई थी कि बहुत सारे देशों के साथ उन्होंने अलग से भी बातचीत करी। वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं क्योंकि इसमें बहुत सारे देशों की बात हो रही है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है कि कहाँ पे इन्होंने भाग लिया। अगला क्वेश्चन है कि नई दिल्ली के प्रगति मैदान में भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले 2019 के 39वें संस्करण का उद्घाटन किसने किया? तो ये पता होना चाहिए कि इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर 2019 का कहाँ पे हो रहा है, तो ये नई दिल्ली में हो रहा है। ओके, तो नई दिल्ली में हो रहा है। अब इसका उद्घाटन किसने किया? तो इसका उद्घाटन किया नितिन गडकरी ने। थर्ड वाला ऑप्शन इसका सही है। नितिन गडकरी के पास कौन सा पद है या फिर कौन से मंत्री हैं वो पूछा जाए तो बताएंगे कि वो मंत्री हैं union minister for MSME and road transport and highways, इसके मिनिस्टर हैं इस समय नितिन गडकरी, जिन्होंने इस व्यापार मेले का उद्घाटन किया। इसके साथ साथ इन्होंने खादी ग्रामोद्योग का जो वहाँ पे पवेलियन था उसका भी उद्घाटन नितिन गडकरी ने किया था। ओके, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, इसी से रिलेटेड है कि ये जो भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2019 था का है, इसके संस्करण की थीम क्या है, 39वें संस्करण की थीम क्या है? तो इसके संस्करण की थीम है ease of doing business. First वाला ऑप्शन इसका सही है, यही इसकी थीम इस बार रखी गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लिखा हुआ है भारतीय रेल के एक मिनी रत्न PSU RailTel ने हाल ही में किस ऐतिहासिक रेलवे स्टेशन पर रेल वायर वाईफाई की सुविधा प्रदान की है, जिससे तीर्थयात्रियों को फास्ट वाईफाई सेवाओं का उपयोग एक एम्यूनिटी के रूप में किया जा सके। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि रेलटेल ने कौन से ऐतिहासिक रेलवे स्टेशन पे वाईफाई की सुविधा प्रदान करी है। रेलटेल आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो रेलवेज़ है, इंडियन रेलवेज़ है, इसी की एक मिनी रत्न PSU है। ओके, और इसके अगर आप इस तरह के क्षेत्र से रिलेटेड हैं कि आपने बीटेक वगैरह किया हुआ है कंप्यूटर साइंस IT से, तो इसके भी फॉर्म निकलते हैं, इसमें भी आती हैं वैकेंसियाँ, तो आप भर सकते हैं। अगर नहीं पता हो तो जान लीजिए। यहाँ पे ये जो रेलवे स्टेशन है ये कौन सा है? ये चौथा वाला ऑप्शन डेरा बाबा नानक स्टेशन जो कि पंजाब में है, यहाँ के लिए स्टार्ट किया गया है ये प्रोजेक्ट रेल वायर वाईफाई का।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने Madhepura electric locomotive private limited MELPL के साथ प्रोक्योरमेंट सह रख रखाव समझौता किया है, जो कि भारतीय रेलवे और किसका संयुक्त उपक्रम है। जो कि मतलब ये जो MELPL है इसके बारे में बात हो रही कि भारतीय रेलवे और किसका एक जॉइंट वेंचर है। तो आपको कंपनी का नाम बताना है, तो वो कंपनी कौन सी है? पहला वाला ऑप्शन एल्स्टॉम, ये कंपनी है पहला वाला ऑप्शन, जो कि एक फ्रांस की कंपनी है। ओके, इसका संयुक्त उपक्रम है और ये एक बहुत बड़े FDI के रूप में माना जा रहा है कि भारत में आया है। अगला क्वेश्चन है, International Society of Addiction Medicine ISAM 2019 के 21वें वार्षिक सम्मेलन की थीम क्या है? तो ये जो ISAM हो रहा है इसकी इस बार की थीम है, इसका भी पहला वाला ऑप्शन सही है, addiction in rapidly changing world, ये इसकी थीम है जो कि रखी गई है। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका के सबसे बड़े संग्रहालय न्यूयॉर्क के मेट्रोपॉलिटन म्यूजियम ऑफ आर्ट के बोर्ड के सदस्य के रूप में किस भारतीय को पहली बार चुना गया है? तो ये इस न्यूज़ इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी भारतीय को इसके बोर्ड के ट्रस्टी के रूप में चुना गया है। तो ये कौन है? तो ये है नीता अंबानी। ओके, सेकंड वाला ऑप्शन इसका सही है, नीता अंबानी मुकेश अंबानी की वाइफ है, उनको चुना गया है। ओके, अगला क्वेश्चन है, किस ब्रिटिश एथलीट ने धरती पर मौजूद हर देश में मैराथन दौड़ने का एक अनूठा रिकॉर्ड बनाया? और ये मैराथन कैसी मैराथन है? ये फुल मैराथन की बात यहाँ पे हो रही है, मतलब हाफ नहीं, फुल। फुल मैराथन कितने किलोमीटर की होती है? 42 किलोमीटर्स की होती है। तो पूरे विश्व में लगभग 196 कंट्रीज़ में, जो कि यूएन द्वारा रिकॉग्नाइज कंट्री हैं, उन हर एक देश में जा कर के इस एथलीट ने मैराथन दौड़ी है, मतलब पूरी दौड़ी है। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कितनी दौड़ी है भाई, कितने किलोमीटर? तो इन्होंने ये 5130 मील कवर करी हैं। ये किलोमीटर में नहीं, मील्स में है कि इस इतनी इन्होंने दौड़ पूरी करी है इन सारी मैराथनों में। और ये सब करने में इनको 675 दिनों का समय लगा। इस बीच में इनके अनुभव बहुत ज़्यादा सुखद भी नहीं रहे, बहुत कुछ इनको झेलना भी पड़ा, इनके कोहनी टूट गई कई बार, जो है इनके साथ बहुत मिसहैपनिंग हुई, इनको शूट आउट करने का भी प्रयास किया गया, कार ने भी टक्कर मारी, मतलब कई सारे तरह की चीज़ें इनके साथ हुई। लेकिन ये ऐसा करने वाले एक अनूठा इन्होंने विश्व रिकॉर्ड बनाया है। ये है निक बटर, थर्ड वाला ऑप्शन इसका सही है। ये पहले एक बैंकर थे और बाद में इन्होंने अपने दोस्त के लिए जिसको कैंसर था उसके लिए फंड जुटाने के लिए इसकी शुरुआत करी और इन्होंने ये कीर्तिमान भी सेट कर दिया। अगला क्वेश्चन है, किस पूर्व प्रधानमंत्री के जन्म दिवस को बाल दिवस के रूप में प्रतिवर्ष 14 नवंबर को मनाया जाता है? तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सेकंड वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। अब यहाँ से एक और क्वेश्चन आता है 14 नवंबर को कि 14 नवंबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो बाल दिवस नहीं मनाया जाता विश्व भर में, केवल भारत में मनाया जाता है। विश्व भर में 14 नवंबर को मनाया जाता है विश्व मधुमेह दिवस। चौथा वाला ऑप्शन वर्ल्ड डायबिटीज़ डे मनाया जाता है? तो इसको आप याद रखिएगा, 14 नवंबर को ये मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वेस्टइंडीज के किस खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने गेंद की स्थिति बदलने के लिए या फिर जिसको हम कहेंगे बॉल टेम्परिंग के लिए 4 मैचों का निलंबन सौंपा है? मतलब इनको सस्पेंड कर दिया गया है 4 इंटरनेशनल मैचेस के लिए। ये कौन है? तो ये गेंदबाज भी नहीं है, बल्लेबाज हैं, ये हैं निकोलस पूरन। चौथा वाला जो ऑप्शन है ये सही है, इनको बॉल टेम्परिंग के लिए बैन किया गया है। ओके, निकोलस पूरन को अगर क्वेश्चन आए कि कौन से देश के खिलाड़ी हैं तो आप बताएंगे वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी हैं। एक क्वेश्चन जो आपके लिए है, मधुमेह जागरूकता माह और विश्व मधुमेह दिवस 2019 के लिए थीम क्या है? तो आपको बताना है कि जो 14 नवंबर को मनाया गया वर्ल्ड डायबिटीज़ डे, इसकी थीम क्या है। थीम से लेकर के इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर आपको पता है कि इसकी थीम क्या है तो आप अपना आंसर मुझे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। ये थे आज के करंट अफेयर्स। मुझे उम्मीद है आपको ये सब पसंद आए होंगे करंट अफेयर्स और बहुत कुछ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आपको मिली होगी। बाकी आपको इसका पीडीएफ अगर डाउनलोड करना है तो पीडीएफ आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा studysmart.group पे। और आपने अगर हमको सोशल मीडिया पे फॉलो नहीं किया है तो फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम सबका लिंक मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, आप जा करके मुझे फॉलो कर सकते हैं ताकि आपको हर एक चीज़ की अपडेट मिलती रहे। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.